तो हेलो दोस्तो असलालेकूम आप सब केसे हैं तो दोस्तो आज के हमारे नए वीडियो में आपका स्वागत है तो दोस्तो इतना जादा गर्मी होता है कि आप दो मिनट धूप में खड़े हो जाओ तो जैसे कि आप नहा के आया हो इतना पसीना हो जाता है कि मैं आपको क्या ढ़ए दूब की वजे से बाहर नेकला नहीं जा सकता है तॉब bet दिखनदी की वोजे से बाहर नहीं निकला नहीं सो पाता है और गर्मी में गर्मी के वजे से पूरी रात इतनी गर्मी होती है और राध में लायड भी आती-जाती रहती है और पंखा भी बराबर नहीं चलता है इसलिए पूरी रात में नहीं सो पाता हूँ इतना जादा गर्मी होता है तो जैसे कि गर्मी का मोसम चल रहा है और अभी गर्मी के मोसम में जहां पर मसीन चलती है जहां पर पानी चलाए जा रहे हैं जिसे कि धान के बिये में चाहे जहां चलाए जा रहे हैं तो वहाँ पे बच्चे जाके नहाने लगते हैं तो मेरे बाजू में मेरे चाचा का चल ला है तो चलिए मैं दिखाता हूँ आपको बच्चे किस तरीके से नहा रहे हैं और हमारे यहां के बच्चे बहुत ज़्यादा सेतान बच्चे हैं, वो लोग को इतना भगावत अभी भी नहीं जाते हैं, तो चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ किस तरीके से नहार हैं बच्चे लोग, तो पहले मैं आपको अपने बिया दिखा देता हूँ, जो हमने दो 25 दिन बाद ये बड़ा हो जाएगा तयार हो जाएगा बिल्कुल बोने के लिए देखिए गाइस कुछ इस तरीके से बच्चे यहां पर ना आते हैं यहां के हमारे यहां के बच्चे बहुत ही शेतान बच्चे हैं यह देखिए स्विंग पूल बना के रखें इस सब को खेत को स्विंग पूल बना के रखें हैं इस तरीके से ना रहें अर्लै ना आते हैं इस आठमा यहाओ अर्द। तो दोस्तों गर्मी में ऐसे ही बच्चे लोग नहाते हैं तो गर्मी का मज़ा बहुत ही अच्छे से ले रहे हैं स्विंग पूल खेट को बनाके तो हमारा ये छोटा सा व्लोग आपको पसंद आया तो इसको प्लीज लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा तो हम मिलेंगे एक और ने वीडियो के साथ तब तक के लिए आप खुश रहिए